नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with biplab में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Jac board class 10 Hindi B set 3 का सॉल्यूशन देखेंगे। यह मॉडल पेपर प्रथम सावधिक परीक्षा 2021-22 के लिए jcert द्वारा जारी की गई है। यह मॉडल पेपर आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेगा, क्योंकि इस मॉडल पेपर से आपको ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम में सेम टू सेम देखने को मिलेंगे। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। जैसा कि इस बार सारे के सारे क्वेश्चन एमसीक्यू होंगे, यानी कि बहुविकल्पीय होंगे। समय मिलेगा आपको 1 घंटा 30 मिनट, कुल पूर्णांक रहेगा आपका 40, प्रत्येक प्रश्न के लिए मिलेगा आपको 1 अंक, कुल प्रश्नों की संख्या रहेगा आपका 40, ठीक है। और यह सेट 3 है, इससे पहले जो है सेट 1 और सेट 2 दोनों कंप्लीट हो चुके हैं और दोनों वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या तो आप प्ले लिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपठित बोध से इस प्रकार का एक गद्यांश देखने को मिलेगा। एग्जाम में सबसे पहले आपको इस प्रकार का एक गद्यांश देखने को मिलेगा। इस गद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और प्रश्न संख्या 1 से 5 तक के लिए सही विकल्प का चयन करना है। तो जैसे कि यहाँ पर एक गद्यांश दिया हुआ है, इस गद्यांश को मैं तो पढ़ लिया हूं, आप लोग भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं डायरेक्ट जो है यहाँ पर क्वेश्चन की ओर जा रहा हूँ। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि जापान वासियों ने इस कथन को सत्य करके दिखा दिया कि दिखा दिया है कि एक दिन वे, चार ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार होंगे, किसी देश से पीछे नहीं रहेंगे, हाथों की उंगलियों के सहारे संसार पर विजय प्राप्त कर लेंगे, अपना पराजय को विजय में बदल देंगे, परिश्रम से नहीं डरेंगे। तो देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले ऊपर में यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, गद्यांश में जो ऊपर लाइन में दिया हुआ है कि किसी जापानी दार्शनिक ने कहा था हाथों की उंगलियों के सहारे एक दिन हम संसार पर विजय प्राप्त कर लेंगे। तो ऑप्शन बी में दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी में दिया हुआ है कि हाथों की उंगलियों के सहारे संसार पर विजय प्राप्त कर लेंगे। तो option B is the right answer होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि जापानियों की निरंतर कार्य करती हुई उंगलियों में छिपा है सफलता पाने का मूल मंत्र, जिसे कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार होंगे, लगातार आराम, लगातार चलते रहना, लगातार परिश्रम, बिल्कुल भी न घबराना। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर यहां से ढूंढते हैं। देखिए यहां पर लिखा हुआ है, अमेरिका जैसा देश भी जापान से पिछड़ने लगा है, इसका कारण है जापानियों की, जापानियों की निरंतर कार्य करती हुई उंगलियां। उनकी उंगलियों में छिपा है सफलता पाने का मूल मंत्र, लगातार परिश्रम। मूल मंत्र जो है यहाँ पर लिखा हुआ है लगातार परिश्रम। तो option C is the right answer होगा यहाँ पर। देखिए ऑप्शन सी में दिया हुआ है लगातार परिश्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, लेखक के अनुसार डैश का कोई विकल्प नहीं है। लेखक के अनुसार डैश का कोई विकल्प नहीं है, ईमानदारी का, सत्य का, सम्मान का या परिश्रम का। चलिए गद्यांश से ढूंढते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है, परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है। क्लियर है? तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ऑप्शन डी में दिया हुआ है, लेखक के अनुसार परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है। Option D is the right answer. Next question देखिए। नेक्स्ट है, वे व्यक्ति हरदम किसी न किसी समस्या का रोना रोते हुए अपनी विफलताओं के लिए भाग्य को उत्तरदायी ठहराते हैं जो नहीं चाहते। वे व्यक्ति हरदम किसी न किसी समस्या का रोना रोते हुए अपनी विफलताओं के लिए भाग्य को उत्तरदायी ठहराते हैं जो नहीं चाहते। आत्मचिंतन करना, आत्ममंथन करना, परिश्रम करना या अध्ययन करना। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर भी इस गद्यांश से ढूंढते हैं। देखिए, वे लगातार परिश्रम करके सभी प्रकार के साधन स्वयं प्राप्त कर लिया करते हैं। इसके विपरीत जो व्यक्ति, यहां पर ध्यान दीजिएगा, जो व्यक्ति परिश्रम नहीं करना चाहते वे हरदम किसी न किसी समस्या का रोना रोते हुए अपनी विफलताओं के लिए भाग्य को उत्तरदायी ठहराते हैं। तो यहां पर देखिए, यहां पर क्या लिखा हुआ है, वे व्यक्ति हरदम किसी न किसी समस्या का रोना रोते हुए अपनी विफलताओं के लिए भाग्य को उत्तरदायी ठहराते हैं जो नहीं चाहते परिश्रम करना, जो नहीं चाहते परिश्रम करना, ठीक है, वे भाग्य को उत्तरदायी ठहराते हैं। तो option C is the right answer होगा यहाँ पर, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपरोक्त अनुच्छेद का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक है। यहाँ इस गद्यांश से आपको एक शीर्षक देना है, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है हाथों की उंगलियां, परिश्रम का महत्व, उंगलियों का महत्व, जापानी उंगलियों का चमत्कार। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, परिश्रम का महत्व हो जाएगा। Option B is the right answer. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका इस प्रकार का एक पद्यांश। जो भी पद्यांश रहेगा आपको अच्छे से पढ़ लेना है, फिर प्रश्न संख्या 6 से 10 तक के लिए सही उत्तर का चयन करना है। तो देखिए यहाँ पर जैसे कि क्वेश्चन नंबर 6 में दिया हुआ है कि कभी गुनाहों से 100 बार हारा है लेकिन वह लड़ा है, गिर गिर कर, उठ उठ कर, भाग भाग कर या छिप छिप कर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है हारा हूं 100 बार गुनाहों से लड़ लड़ कर, लेकिन बा, बार बार लड़ा हूं मैं उठ उठ कर। यहाँ पर बोला गया है लड़ने का बात किया गया है। इस क्वेश्चन में यहाँ पर लिखा हुआ है कि कभी गुनाहों से 100 बार हारा है लेकिन वह लड़ा है, लड़ा है उठ उठ कर। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा।
देखिए लड़ा हूं मैं उठ उठ कर, तो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि ने अपनी असफलताओं को पराजित किया है। कवि ने अपनी असफलताओं को पराजित किया है गुनाहों से लड़कर, घायल होकर, विजय की कामना करके या अनाचार का सामना करके। कवि ने देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, हारा हूं सौ बार गुनाहों से लड़ लड़कर, लेकिन बार बार लेकिन बार बार लड़ा हूं मैं उठ उठ कर। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि कवि ने अपनी असफलताओं को पराजित किया है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा गुनाहों से लड़कर, गुनाहों से लड़कर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डूबा हूं हर रोज किनारे आ आकर, डूबा हूं हर रोज किनारे आ आकर का अर्थ है कि कवि, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रतिदिन किनारे आकर डूब गया है, वह तैरना नहीं जानता, सफलताओं के समीप आकर भी असफल हुआ है। और ऑप्शन डी में लिखा हुआ है असफलताओं से नहीं घबराता। तो इनमें से सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सफलताओं के समीप आकर भी असफल हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने अपनी सुंदरता इस तरह संवारी पंक्ति द्वारा कवि के व्यक्तित्व की इस विशेषता का पता चलता है कि उसने विजय प्राप्त की। अपनी सुंदरता नष्ट करके, अपनी सुंदरता का ध्यान रखकर, अपनी सुंदरता को संवार कर, हार न मानकर लगातार संघर्ष करते हुए। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैंने अपनी सुंदरता इस तरह संवारी, तो इस पद्यांश के आधार पर जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, हार न मानकर लगातार संघर्ष करते हुए। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिनकर शब्द का अर्थ है। क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए, दिनकर शब्द का अर्थ है, यहाँ पर लिखा हुआ है सूर्य, चंद्रमा, दिन या रात। दिनकर का दिनकर शब्द का अर्थ है यहाँ पर सूर्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका जो है आपका सही आंसर होगा। ठीक है, वीडियो को अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती है। और इससे पहले जो है सेट वन और सेट टू दोनों कंप्लीट हो चुके हैं और दोनों वीडियोस के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट रहेगा आपका व्याकरण, जो कि प्रश्न संख्या 11 से आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है प्रत्येक शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, प्रत्येक शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, प, प्रति, प्रत या प्र। देखिए उपसर्ग जो है शब्द के पहले लगता है, शब्द के पहले लगता है। प्रत्येक को अगर हम लोग तोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका प्रति जोड़ एक, यानी कि इस शब्द में जो है प्रति जो है यहाँ पर हो जाएगा आपका उपसर्ग। प्रत्येक शब्द में प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिकनाहट शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? चिकनाहट शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? प्रत्यय जो है शब्द के बाद में लगता है, तो यहाँ पर चिकनाहट तो आहट लगा हुआ है, आहट, ऑप्शन नंबर सी सही होगा, आहट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एग्जाम में भी आपको इसी तरह का क्वेश्चन जो है देखने को मिलेगा। प्रश्न संख्या 11 में आपका उपसर्ग से प्रश्न रहेगा, इस तरह का प्रश्न रहेगा, और प्रश्न संख्या 12 में आपका रहेगा प्रत्यय से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सदैव में कौन सी संधि है? सदैव में कौन सी संधि है? व्यंजन, स्वर, विसर्ग या इनमें से कोई नहीं। देखिए सदैव शब्द को अगर हम लोग संधि विच्छेद करते हैं तो आपका हो जाएगा सदा जोड़ एव। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ की मात्रा लगा हुआ है और यहाँ पर ए है, यानी कि दोनों जो है स्वर है, तो स्वर संधि का जो है उदाहरण हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही होगा, सदैव जो है स्वर संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से इनमें कौन स्वर संधि का उदाहरण है? संयोग, मनोहर, नमस्कार या पवन। <clears throat> देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी पवन। पवन को, पवन का अगर संधि विच्छेद करते हैं तो होता है पौ जोड़ अन। तो यहाँ पर जो पौ है, यहाँ पर औ मात्रा लगा हुआ है और यहाँ पर अ है, तो दोनों जो है स्वर है, औ की मात्रा लगा हुआ है औ और यहाँ पर अ है, तो दोनों जो है स्वर है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पवन, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं, बिल्कुल सही बोला गया है, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं, बिल्कुल सही बोला गया है, संधि के तीन भेद होते हैं। स्वर संधि के पांच भेद हैं, बिल्कुल सही बोला गया है, स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं। और ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है उपरोक्त सभी कथन सही है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन सही है। ए, बी और सी तीनों सही है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा आपका यहाँ पर, उपरोक्त सभी कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि बढ़ती हुई आबादी ने समंदर को पीछे सरकाना शुरू कर दिया है। रेखांकित पदबंध का प्रकार है, तो यहाँ पर देखिए रेखांकित पदबंध यहाँ पर लिखा हुआ है कर दिया है, तो इनमें से यहाँ पर लिखा हुआ है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया पदबंध और विशेषण, तो इनमें से सही होगा आपका क्रिया पदबंध।
ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान का विलोम शब्द क्या है? हर एक मॉडल पेपर में आपको एक विलोम शब्द भी देखने को मिल रहा है, तो आप लोग जो है विलोम शब्द को भी जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कम से कम तीन से चार सौ विलोम शब्द आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और इस चैनल में पहले से ही अपलोड है, डिस्क्रिप्शन में मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ वीडियोस के लिंक भी डाल दूंगा, ठीक है, उन वीडियोस को देखी देख लीजिएगा, ठीक है। एग्जाम में आपको बहुत ही हेल्प करेगा। विलोम शब्द का जो है बहुत सारा वीडियोस इस चैनल में पहले से ही अपलोड है, तो हर एक मॉडल पेपर में एक विलोम शब्द यहाँ पर दिया जा रहा है, तो एग्जाम में भी एक विलोम शब्द आपको देखने को मिलेगा, इसलिए अच्छे से तैयारी करके जाइएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है महान का विलोम शब्द क्या है? अल्प, नगण्य, अनुचित या क्षुद्र। तो इनमें से सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्षुद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पर, दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है, भिन्न अर्थ वाला शब्द है। यहाँ पर लिखा हुआ है भास्कर, रवि, दिवाकर, सुधाकर, भिन्न अर्थ वाला शब्द है। देखिए सूर्य सूर्य का पर्यायवाची होता है भास्कर, रवि और दिवाकर, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है भास्कर, रवि और दिवाकर, ये तीनों जो है आपका सूर्य का पर्यायवाची है, सूर्य का पर्यायवाची शब्द है। और जो सुधाकर है आपका, सुधाकर मतलब होता है चांद, सुधाकर होता है चांद, तो ये जो है भिन्न हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही होगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, चलिए खंड ग में रहेगा आपका पाठ्य पुस्तक से इस प्रकार का एक पद्यांश। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रस्तुत पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या 19 से 23 तक के लिए सही उत्तर का चयन करें। प्रश्न संख्या 19 से जो है आपको पाठ्य पुस्तक से जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे कि एक गद्यांश दिया, एक पद्यांश दिया हुआ है, इस पद्यांश को मैं पढ़ लिया हूं, आप लोग भी जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा और अच्छे से समझ लीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि इस पद्यांश के कवि कौन है, इस पद्यांश के कवि कौन है। आपको जो है पद्यांश को पढ़कर जो है आपको कैच करना है कि यह जो है किस पार्ट से लिया गया है, इस पद्यांश का नाम क्या है, किस पार्ट से लिया गया है और कवि कौन है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर लिखा हुआ है कि विचार लो कि मर्त्य होना, मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूं मरो कि याद करे, याद जो करें सभी। तो यह जो पद्यांश जो है आपका मैथिली शरण गुप्त मनुष्यता से लिया गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त। इस पद्यांश के कवि जो है मैथिली शरण गुप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मर्त्य का क्या अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है मर्त्य का क्या अर्थ है, मरा हुआ, मरणशील, कमजोर या कायर। देखिए मर्त्य का अर्थ हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी में जो लिखा हुआ है मरणशील। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कवि कैसी मृत्यु को समृत्यु मानता है, जो परोपकार में रत रहते हुए हो, जो मरने से पहले अपने परिवार को वैभवशाली बना दे, जो सांसारिक मोहमाया में बंधन न हो, बंध कर न हो, जो सांसारिक मोहमाया से दूर रहकर हो। तो देखिए यहाँ पर जो पद्यांश में लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि विचार लो कि मरते हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करें सभी। हुई न यूं समृत्यु समृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। प, वही पशु प्रवृत्ति है आप आप ही चरें, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो कवि पाठकों को संबोधित करते हुए कहता है कि हे पाठकों, तुम यह याद रखो कि तुम मरणशील हो, तुम मरणशील हो। मन में समझ लो कि तुम्हें एक न एक दिन अवश्य मरना है, इसलिए मौत से डरो मत, मौत से डरो मत। तुम ऐसी मौत मरो कि जिसे सब लोग याद करें, ऐसी मरो, ऐसी मौत मरो कि जिसे सब लोग याद करें। कोई ऐसा महान और गौरवशाली काम करते करते मरो कि तुम्हारी मौत सुमृत्यु कहलाई, सुमृत्यु कहलाई। मौत ऐस, ऐसी मौत के बिना यूं ही मरना व्यर्थ है, बिना कोई विशेष कार्य के लिए जीना भी व्यर्थ जीना है। तो यहाँ पर जो है लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि कवि कैसी मृत्यु को समृत्यु मानता है, तो इनमें से सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जो परोपकार में रत रहते हुए हो। ठीक है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपना स्वार्थ साधने वाले व्यक्तियों को पशुओं के समान क्यों माना है? अपने स्वार्थ साधने वाले व्यक्तियों को पशुओं के समान क्यों माना है? क्योंकि वैसे व्यक्ति व्यक्तियों से पशु अच्छे होते हैं, क्योंकि मनुष्य इसी सृष्टि का सर्वश्रेष्ठ प्राणी है। पशु केवल अपना ही पेट भरते हैं और उनको दूसरों की चिंता नहीं होती। ऑप्शन डी में लिखा हुआ है पशु एक निकृष्ट प्राणी होता है। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपका, यहाँ पर लिखा हुआ है कि वही पशु प्रवृत्ति है, आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी में जो लिखा हुआ है कि पशु भी केवल अपना ही पेट भरते हैं, पशु भी केवल अपना ही पेट भरते हैं, उनको दूसरों की चिंता नहीं होती। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हम आ, हमारा हमारा मरना और जीना कब बेकार हो, हो जाता है? जब हमारी सुमृत्यु सुमृत्यु होती है, जब हमारी सुमृत्यु नहीं होती है, जब हम निर्धन रह जाते हैं, जब हम असहाय हो जाते हैं। तो हमारा मरना और जीना कब बेकार हो जाता है?
बेकार तब हो जाता है जब सुमृत्यु नहीं होती है। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही होगा, जब हमारी सुमृत्यु नहीं होती है, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट दिया हुआ है निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन कीजिए। प्रश्न संख्या 24 को ध्यान दीजिए, कौन अपना वेश पल पल बदल रहा है? पर्वत, बादल, प्रकृति या वृक्ष? कौन अपना वेश पल पल बदल रहा है? तो इनमें से सही होगा आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, प्रकृति। कवि कहते हैं कि पर्वतीय प्रदेश में वर्षा ऋतु में प्रकृति हर क्षण अपना रूप बदलती है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो को अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए, इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करके रखिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताल की तुलना दर्पण से क्यों की गई? ताल की तुलना दर्पण से क्यों की गई? इस वीडियो से पहले जो है आपका सेट वन और सेट टू दोनों पहले से ही अपलोड हो चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, या तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो, ठीक है, सेट वन और सेट टू। यहाँ पर दिया हुआ है कि ताल की तुलना दर्पण से क्यों की गई? क्योंकि ताल में दर्पण की तरह पर्वत को अपनी छवि दिखाई दे रही है, ठीक है। ताल की तुलना दर्पण से क्यों की गई? क्योंकि ताल में दर्पण की तरह पर्वत को अपनी छवि जो है दिखाई दे रही है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तरुवर, तरुवर मन में क्या भाव लिए ऊपर उठ रहे हैं? तरुवर मन में क्या भाव लिए ऊपर उठ रहे हैं? उच्चाकांक्षाओं का भाव, ठीक है, उच्चाकांक्षाओं का भाव, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्वत प्रदेश में पावस, पर्वत प्रदेश में पावस कविता का सौंदर्य किस प्रकार, किस पर निर्भर करता है? अनेक शब्दों पर, चित्रमयी भाषा पर, कविता की संगीतात्मकता पर या शब्दों पर? तो इनमें से सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शब्दों पर। यहां पर शब्दों पर नहीं होगा, यहां पर लिखा हुआ है अनेक शब्दों पर, चित्रमयी भाषा पर, कविता की संगीतात्मकता पर, तो इनमें सभी जो है सही हो रहे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी में जो है आपका यहाँ पर लिखा होना चाहिए था, ऑप्शन डी में लिखा हुआ होना चाहिए था कि इनमें सभी या उपरोक्त सभी, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है शब्दों पर, तो मेरे हिसाब से जो है इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी में लिखा होना चाहिए कि इनमें सभी, उपरोक्त सभी, ठीक है, यहाँ पर होना चाहिए इनमें सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर की साखी में कस्तूरी को किस किसका प्रतीक बताया गया है? कबीर की साखी में कस्तूरी को किसका प्रतीक बताया गया है? परमात्मा का। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, परमात्मा। नेक्स्ट है, जब मैं था तब हरि नहीं, जब मैं था तब हरि नहीं, इस साखी में मैं का क्या अर्थ है? मैं का क्या अर्थ है? मैं मतलब होता है यहाँ पर जो है इस साखी के अनुसार जो है यहाँ पर अहंकार हो जाएगा। मैं का क्या अर्थ है? अहंकार। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कबीरदास क्यों रोते हैं? कबीरदास क्यों रोते हैं? संसार की नसरता को देखकर, संसार को परेशान देखकर, संसार के पापों को देखकर, संसार में सुख चैन समाप्त होने पर। तो इनमें से सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संसार की नसरता को देखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस प्राणी के बचने का कोई उपाय नहीं रहता जिसके शरीर में, उस प्राणी के बचने का कोई उपाय नहीं रहता जिसके शरीर में बिरहा रूपी सांप घर कर जाता है, सांप सो जाता है, सांप खेलने लगता है, खेलने लगता है, सांप क्रोधित हो जाता है। तो इनमें से सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिरहा रूपी सांप घर कर जाता है। ठीक है, बिरहा रूपी सांप घर कर जाता है, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा एक गद्यांश, पाठ्य पुस्तक से गद्यांश रहेगा और प्रश्न संख्या 32 से 36 तक के लिए सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो यहाँ पर जो भी गद्यांश दिया रहेगा आपको अच्छे से पढ़ लेना है। मैं तो इस गद्यांश को अच्छे से पढ़ लिया हूँ, मैं डायरेक्ट जो है यहाँ पर क्वेश्चन की ओर आ रहा हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रस्तुत गद्यांश के लेखक कौन है। आपको पद्यांश गद्यांश को पढ़कर कैच करना है कि यह, यह गद्यांश जो है किस पाठ से लिया गया है और पाठ का लेखक कौन है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि टाइम टेबल बना लेना एक बात है। तो यह यह गद्यांश जो है आपका लिया गया है बड़े भाई साहब, ठीक है, जो कि पाठ का इस गद्यांश का लेखक जो है प्रेमचंद। तो ऑप्शन डी सही होगा। प्रस्तुत गद्यांश के लेखक कौन है? प्रेम प्रेमचंद। ठीक है, बड़े भाई साहब जो है पाठ का नाम। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में लिखा हुआ है कि खेल के मैदान में जाते ही लेखक क्या भूल जाते हैं? खेल के मैदान में जाते ही लेखक क्या भूल जाते हैं? तो इस गद्यांश से आपको सभी उत्तर जो है मिल जाएंगे। मैं जो है इस गद्यांश को पढ़ लिया हूं, आप लोग जो है अच्छे से समझ समझ कर पढ़ लीजिएगा। मैं डायरेक्ट जो है इस क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूं। ठीक है, जानलेवा टाइम टेबल, ठीक है, जानलेवा टाइम टेबल, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छोटे भाई को खेलते देखकर बड़े भाई क्या करते थे?
ठीक है, बड़े भाई साहब का जो पाठ है ना, इस पाठ को आप लोग पूरा शुरू से लेकर अंत तक जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, और गद्यांश जो है कहीं से भी उठा सकता है, एग्जाम में कहीं से भी उठा सकता है, इसलिए पूरा पाठ को अच्छे से पढ़ लीजिएगा आप लोग। ठीक है, अगर अच्छे से समझ समझ कर पढ़ लोगे तो किसी भी कोई भी क्वेश्चन अगर आपको वहां से पूछेगा, ठीक है, तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगा। तो लास्ट तक जो है पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि छोटे भाई को खेलते देखकर बड़े भाई क्या करते थे, क्या करते थे? यहाँ पर लिखा हुआ है उनका उत्साह बढ़ाते थे, ताली बजाते थे, स्वयं भी खेलते लगते थे, खेलने लगते थे या फजीहत करते थे। तो ऑप्शन डी सही होगा, यहाँ पर फजीहत करते थे, ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक टाइम टेबल की अवहेलना क्यों करता था? लेखक टाइम टेबल की अवहेलना क्यों करता था? मैदान की सुखद हरियाली और हवा के झोंके ले, लेखक को बाहर आने के लिए मजबूर कर देता था। ठीक है, मैदान की सुखद हरियाली और हवा के झोंके लेखक को बाहर आने के लिए मजबूर कर देता था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही सही होगा। यहाँ पर देखिए गद्यांश आपको मिल जाएगा, मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पर देखिए, मैदान की वह सुखद हरियाली, हवा के हल्के हल्के झोंके, फुटबॉल की ऊपर फुटबॉल की वह उछल कूद, कबड्डी के वह दा, दांवघात, वॉलीबॉल की वह तेजी और फुर्ती मुझे अज्ञात और अनिवार्य रूप से खींचे ले जाती और वहां जाते ही मैं सब कुछ भूल जाता, टाइम टेबल जो है वो भी भूल जाता। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैदान की सुखद हरियाली और हवा के झोंके लेखक को बाहर आने के लिए मजबूर कर देता। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस गद्यांश के आधार पर लेखक की क्या छवि उभरती है? लेखक स्वयं समय के पाबंद नहीं थे, वे अपने द्वारा बनाए गए नियमों का भी पालन नहीं कर पाते थे, उनका स्वभाव चंचल था, उपरोक्त सभी। तो इनमें से सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन कीजिए। लाठी चार्ज होने पर सुभाष बाबू से किससे कहा कि आप इधर आ जाइए? लाठी चार्ज होने पर सुभाष बाबू से किसने किससे कहा कि आप इधर आ जाइए? किसने कहा कि आप इधर आ जाइए? यहां पर किसने हो जाएगा। ठीक है, लाठी चार्ज होने पर सुभाष बाबू से किसने कहा कि आप इधर आ जाइए? ज्योतिर्मय गांगुली ने, Jyotirmoy Ganguly, option C is the right answer.
सुभाष बाबू जुलूस के समय क्या बोल रहे थे? सुभाष बाबू जुलूस के समय क्या बोल रहे थे? Vande Mataram. Option C is the right answer. 26 जनवरी 1931 के दिन इतिहास में क्या महत्व है? इस दिन को भारतवासियों ने दूसरे स्वतंत्रता के स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इस दिन भारत का संविधान लागू हुआ था। इस दिन अंग्रेजों ने भारत की आजादी की घोषणा की थी, या इस दिन भारत छोड़ो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई। तो इनमें से सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए में जो लिखा हुआ है, इस दिन भारतवासियों ने दूसरे स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। Option A is the right answer. Next question देखिए, लास्ट क्वेश्चन है, सुभाष बाबू के जुलूस का भार किस पर था? सुभाष बाबू के जुलूस का भार किस पर था? अविनाश बाबू पर, या जानकी देवी पर, या सीताराम आ, आ, से कसरिया पर, या पूर्णदास पर? तो option D is the right answer होगा यहाँ पर, ठीक है, पूर्णदास। ठीक है, तो दोस्तों ये था हिंदी बी सेट थ्री का सॉल्यूशन। वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए, इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करके रखिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।